पूर्ण परमात्मा को पाने तथा उसका वास्तिक लाभ प्राप्त करने के लिए पवित्र बाइबिल में प्रमाण है कि प्रभू ने मनुश्य को अपना ही सुरूप बनाया छे दिन में सृष्टी रजकर साथवे दिन विश्राम किया पुरान शरीफ में प्रमाण है कि हजरत मुहम्मत को खुदा स्वें कह रहे हैं कि मैंने तुम्हे उस परमात्मा की महिमा बताने के लिए भेजा है वो परमात्मा कबीर है जिसने छे दिन में सृष्टी रजी कथा साथवे दिन तक पर जाविया जा उसकी ख़बर किसी बाख़बर से पूछ कर तो देखो कृपया हवश्ची सुनिये जगत गुरूत तत्वदर्शी संत्रामपाल जी महराज के अम्रिस वचर जैसे हमने बैंक से लॉन ले रख्या तो बैंक वाले फिर ना देंगे तो वे गर पे भी आऊंगे नोटिस भी देंगे और फिर कोर्ट कारवाई भी करेंगे और निलामी भी करेंगे उनकी तो मजबूरी है वो इसी परकार इन भगवानों का हमारे उपर करदा है और इनकी मजदूरी करेंगे हम पूजा नहीं करेंगे अब जैसे कोई किसी के यहां नौकरी करता है तो उसकी पूजा नहीं कर रहा वो अपना वर्क डन प्राप्त कर रहा उसे अपना मजदूरी करके पैसे ले रहा अपना गुजारा कर रहा है ऐसे ही समझो और दूसरे सब्दों में जैसे आपने देखा होगा ये मद्धू मक्खी का चत्ता होता है और उस चत्ते से सैद निकालने के लिए कुछ ऐसे भी तरीके अपनाते हैं कुछ लोग एक थोथी बांस की डंडी ले ले लेते थे लंबी बांस की जो है ना बंबू की पाइप अब तो पाइप आगी है लगा देती तो उसको और उसमें से सैद आना शुरू हो जाता था उस नीचे वाल्टी दर लेते थे नीचे कोई पात रख लेते थे और वो खाली हो जाता तो लटना कड़ लेते थे तो ये समझो के हमने तो इस इन से लाब लेना है यह सैद के छचते में यह पाइप डालनी है और या पूजा समझे लो तो या अपना काम निकालना समझो तो यह ऐसा है तो ऐसा जो है यह हम इनकी साधना करते हैं इनकी मजदूरी करते हैं पूजा नहीं करते हैं अब आपको यहां डिफाइन करना पड़ेगा डिफ्रेंसियेट यानि भिंता बतानी पड़ेगी कि एक पती भरता लड़की है, किसे कहते हैं, जैसे एक सह परिवार में है, जेठ भी होता है, देवर भी होता है, जिठानी भी होती है, देवरानी भी होती है, सास और सुसर भी होते हैं, नननद भी होती है, और रिष्टेदार भी आते जाते हैं, और और कुल परिवार के लोग भी आवागमन घर में रहता ही है तो वो पती भरता जो लड़की होती है वो सभी का सत्कार करती है यतोचित जेट का एक बड़े भाई की तरह है देवर का अपने छोटे भाई की तरह है ननद का एक छोटी बड़ी बहन और छोटी बड़ी बहन के तरह है और सास सुर्का मात पिता के तुल वो सथकार करती है सबसे मिठा बोलती है प्यार से रहती है लेकिन वो पूजा करती है अपने पती की अपना अत्मा जब तक सह परिवार है तो सबस के साथ वो मेल से रहती है और बहुत ही घुल मिलक रहती है लेकिन जब वो अलग होते हैं तो उसके हिस्से में जो सामान आता है वो चम्मच और चक्कू भी ठाले जाएगी सुई तक नहीं छोड़ा अपनी केमारी है या जो अपने पती के साथ ली जाएगी तो पुन्यात्माव हम यहां पर हम कबीर परमेस्वर जी हमारे पती समझो हम सभी उसकी आत्मा है और जो परमात्मा से जुड़गे हम उनकी दुल्हन होगे जो परमात्मा कबीर जी से जुड़गे समझो हम ने फिर कैसे भ्यार करना है जैसे ब्रमा जी, विशनु जी, शिव जी, गनेश जी, दुर्गा जी अब ये हमारा एक परिवार समझो जैसे प्रमात्मा ने बता है, कबीर जी ने और गीता जैनुमर पंदरा में भी यह सपश किया है उर्दो मूलो मदै साखम ये अक्सर पुरस एक पेड़ है, निरंजनवा की डार अर्तिनु देवा साखा है ये पात रूप सरसार, ये सारा एक हमारा हम सब एक एक अंग है अलग-अलग से और सब हमारा एक दूसरे का एक योग है जुड़े हुए हम एक दूसरे से तो ये बिर्मा, विश्व, महेश, आमसे भिन नहीं है और अनादर्डिय नहीं है, लेकिन पूज़े नहीं है क्योंकि हमारे पूज़े कबीर देवजी है और वही हमारे पती है हमने यहां भी सब का सत्कार करना है अब पूज़ा और सतकार में आधर में कितना अन्तर है ये आप इस उढारन से आसानी से समझ सकते हो कि हम सभी का नमसकार करते हैं प्रणाम करते हैं नमो नमो सत्पुर्श को नमसकार गुरू की नहीं सुर नर्मुनि जनसा दुआ संत तौसर वस्डी नहीं यानि सब को हम सदकार करते हैं लेकिन पूजा हम परमक्सर ब्रम की करते हैं कबीर देव जी करते हैं हमारे वो पती हैं और हम जब तक उनकी पती भरता पत पर उनकी साथ रहेंगे तो वो हमारे साथ रहेंगे हमारी पूरी मदद करेंगे तो इस परकार ये ना समझना कि हमने आपको जो मंतर दिये हैं बिरमा विशनु में इसके ये की पूजा नहीं है जैसे आप जी ने आप विदेश में गए हो वहाँ कोई फैक्टरी लगा रखिए उसमें आपने टेलिफॉन कनेक्शन ले रखा है आप जी ने जल पानी का जल का कनेक्शन ले रखा है विधुत बिजली का कनेक्शन ले रखा है और आप जी किसी कारणवर्स वो बिल नहीं भर सके तो आपका कनेक्शन कट गए सारे टेलिफॉन का भी कट गया बिजली का भी कट गया और जल यानि वाटर सप्लाई का भी कट गया अब आप जी के पास धन चाहिए ताकि आप उड़का बिल भर सको और फिर पुने स्टार्ट हो इतना आपका व्योंत नहीं रहा तो वहाँ कोई ऐसा गारंटर चाहिए जो आपकी गारंटी दे और जो सरकार को भी बानने हो कि जो व्यक्ति गारंटी दे रहा इस व्यक्ति की उसके पास पूरी संपत्ति है तो फिर क्या होता है वो गारंटर बीच में आ करके आपके पुने चालू करवा देता है बिजली वाले कनेक्शन भी टेलिफॉन कनेक्शन भी और वाटर कनेक्शन भी सप्लाई का और फिर आप से कहा जाता है कि आप जी अब अपनी मज़दूरी करके कमाई करके ये टेक्स आप न वरना पड़ेगा इनका बिल किस्तों में भर देना तो आप जी का फिर काम शुरू हो गया और कमाई करके आप उनकी वापिस दे दोगे तो पुनात्माओं हम सत्युग में जन्में थे हमारे बहुत पुन करम थे हमें कोई आपदा नहीं आई और हम सभी धान लगाते थे जो मनमाई साधना करते थे और फिर भी हम सुखी थे हम ये सोचा करते थे जो साधना हम कर रहे ही नहीं से सुखी है फिर हम तरित्ता मजन में तब भी हम गणे दुखी नहीं हुई फिर हम दौपर मजन में तो भी हम गणे दुखी नहीं हुई लेकिन हमारे पुन अक्सिन होते चले गए और हम साधना गलत करते रहे आप देख लिए सतियुगते लेक आज तक का इतियास आपके समख स्खोल के जिखा दिया इस दासना है कि क्या साधना करते थी कल आपने सुना था कि विश्णु जी कह रहे है मैं दुर्गां से उपर कोई भघवान नहीं जानता इस से उपर कोई देव नहीं है कोई परभू नहीं है और महतिसी की पूजा करता हूँ बताओ और सति यो के ब्रहा मन्यूक के बारे मुं लिखा कि वेदों के पूर्ण विदुवान थे कर दुर्गा की बूजा करते थे खाक विद्वान थे वो तो जब तक वो साधना अपनी जैसे भी कोई करता रहा पुन ठीक है ना करो साधना वो पुन तो पूरे मिलेंगे आपको पिछले जनम के जो किये वे प्राहरद के या कुछ ऐसे लोग भी आपको दिखाते हैं जो कती बगवान के हो गया थे मिना वेक बगईता इश्ट दाम पर चले गए मां ठाटे के सो रुपिया दान करें और फिर सारा साल गूटी लाओं है सारी बगवाद बढ़ें दरूदर के खूब अरुन के खूब ठाठ हैं खूब अच्छी संतान है खूब संपती है अच्छी पो जब तक वह बैटरी चार्ज है और फिर एकदम आपती आवेगी जैसे आपको बहुत बार बताया है कि मुख्य मंत्री हेलिकाप्टर मजा रहा था जब तक कितने ठाट थे और जब वो डिस चार्ज होगी ना बैटरी हेलिकाप्टर हम हमारे एकरस होगे को पानी प्याने व आपके समक्स हैं आप जी करते आ रहे थे लेकिन आपकी बैटरी डिस्चार्ज होती रही और चारज ठीक लगया नहीं यानि सत साधना मिले नहीं प्रम संत मिले नहीं मिले तो उनकी अमना मानी नहीं कबीर परमात्मा चारों योगाम आए हैं अब आगे हम कली योग में भकती बिना नहीं रहे सकती कोई इनको साधना करी ही रहे हैं उन साधनाओं के करते करते अब आपदाएं आ रही हैं और पहले दो साधना किया करते थे वो करते तो गलत थे लेकिन आपदाएं नहीं आती थी कारण क्या था कि उनके पुन ज़्यादा थे और वो ये सोचा करते थे कि जो भक्ती हम कर रहे हैं इसे हमें लाव हो रहा है अब वो ही भक्ती आज पूरा विश्व कर रहा है यानि विश्व कर हिंदू धर्म तो अवस्य वही पूजाएं कर रहा है जो पहले लेकरा करते और उसके करते करते आप जी को कितने कस्ट हो रहे हैं कारण क्या है कि आपके वो पुनों की बैटरी डिस्चारज हो ली और चारजरा आगे ठीक लगया नहीं तो आप पर आपदाएं सरू होगी और आज ये बात आपके समझ में आसानी तावगी तो इस परकार हम पहले अपना जीवन विर्थ करते रहे और सादना ठीक बड़ी नहीं तो पुन्यातमा हो आप जो परसंग आपको दास सुनाने जा रहा है कि सत सादना ना करके हम जो भी कारिय सादना करते हैं वो यूजलेस हैं और गुन तिन्नों की भक्ती में जो हम करते हैं तिन्नों गुनों की सादना रजगुन बिर्मा, सत्गुन विश्न, तम्कुन शिवजी की इस में कहते हैं भटक रहा संसार भरम रहा संसार तो आप जी सत्पुर्स परमात्मा परम अक्सर बरम की भक्ती करोगे उसकी पूजा करोगे और वाकि सब आदर और सत्कार सब का करेंगे तो हम जो आपको इन कमलों क्योंकि आपके कमल बंद होगे आपके कमल बंद होगे आप सौधेस नहीं जा सकते जब तक आप सभी उस सरकार के सभी रणों से मुक्त नहीं हो जाओगे आप तरकुटी पर नहीं जा सकते एरपोर्ट पर नहीं जा सकते तरकुटी हमारी यहां पर है वैसे यहां बताने के लिए यहां कहा जाता है इस सथान पर और यहां लेकिन हुआ बैगो तो यहां पहुँचने से पहले हमने यह नीचे के सभी कमल इन कमलों से होकर गुजरना पड़ेगा हर्दे कमल के अंदर जीव का बास है हर्दे कमल से यह सीधा नीचे जाना पड़ेगा इसको हर्द्य कमल से उपर रस्ता सीधा नहीं है नीचे मूल कमल में जाना होगा मूल कमल में गनेश जी का बेरिगेटर पाऊगा वहाँ पर बेरियर पाऊगा और उहाँ आप के साथ परमेश्वर होगा आपके हाथ में वो नो डू सर्टिफिकेट होगा आपने गनेश जी की मजदूरी करके उसके नाम के जाब की करके और उसको रनमुक्त हो चुके हो और आटोमेटिक आपके वहाँ पर नो डू सर्टिकेट लिखा पाऊगा अग जाईए फिर आप बिरमा जी के उसमें आओगे पैरिगेट पर बिरमा जी के लोक में जाओगे इस कमल के में आओगे वहाँ से फिर आपको इस नाम के जाब की कमाई से आप वहाँ से रनमुक्त मिलोगे फिर विश्मु जी के ना भी कमल मा आओगे वहाँ आप इस मंतर का जाप जो पर्थम मंतर माप को देते हैं उसकी भक्ति से आपका वो भी कमल साफ मिलेगा रस्ता फिर हर्दे कमल माओगे जो आपको भगवान पारबती और सिव का जाप दिया जाता है मजदूरी है ये पूजा नहीं इनकी तो फिर वहाँ आपके इस मंतर के जाप के जो पर्थम मंतर मापको दिया जाता है इन सभी भगवानों की मुझदूरी करने की उसके बाद फिर कंट कमल माओगे यहां दुरगा जी का वास है इसका भी आपको एक मंतर दिया जाता है उससे फिर आपका यहां भी रष्टा साफ में लेगा क्योंकि यह देवता है यह यहां के नकली इन ओफिसों में बैठे जो कलरकवा आदी है इसकी तरह डंडी नहीं मारें यह तो कती सप्रस्ट पाओगा जो भी आपका अकाउंट है केम्पूर्टर की तरह आपका कलीर पाओगा आपने क्योंकि आपने साधना सही करकी है तो और फिर आप आओगे तरकुटी में जब पहुंचा जागा तरकुटी में और यह डूपलिकेट संत के हैं हम तो कहते हैं सिद्ध तरकुटी में जाते हैं कि अम निचे के कम्ल्डों से कोई लिंक नहीं है, हम तो शिध्य कि तिरकुटी में पहुंच जाते हैं, यह र्याद्ल स्वामी वाले सद़ लोग का यह ठेका यहुँआ रहे हैं सद़ लोग जान का और सब नवे जिनका, ना इनका ज्ञान सही, ना इनके मंतर जाप सही, और यह क्या कहते हैं, निच्चे कि हमने कोई लेक लेना देना नहीं, हम तो सीज़ तर्कुटी में जाते हैं, तर्कुटी तो समझो, इंटरनेशनल एरपोर्ट है, और वहां पर जाने से पहले, आपने पास्पोर्ट बढवाना पड़ेगा, और फिर क्या होगा, कि सब लो डू सर्टिफिकेट, सभी सरकार के, सभी भागों से लेने पड़ेंगे, और इतना पैसा चाहिए, कि जाने का किराया भी हो, तो यह सारा कुछ हो लेगा, तो आप एरपोर्ट में जाने योग्य होगे, अगर आपने वैसे ही पहुंच गे एरपोर्ट की, वहाँ जैसे पलेट फार्म की टिकट टिकट वागे, बेठे रही हो वहाँ पर, कोण जान देगा के तुने, तो इन नकली पंथों ने ये काल के पंथ हैं, रादा स्वामी पंथ, जैगरु देव पंथ, सच्छा सो दाश जर्शा वाले का, जगमाल वाले का, और यहाँ पर जो ये गंगुआ के अंदर ये 900-600 मुस्ताने, ये और ये बालयोगिश्वर, और ये सत्पाल जी, ये आसा राम जी, और ये थुदानसु जी जितने भी हैं, और भी जितने ये संत हैं, पता नहीं इनके नाम में गिनतीन इतने हैं, ये चैनल बर राखे न सारे, ये सारे काल के दूठ हैं, नकेक है का नहीं पता किसी ने, और दास सब को प्रार्थना कर रहा कि तुम जबाब दो हमारे उत्रपरशनों का, उत्तर ना जेकर ये कहते हैं, वो तो निंदा करता है, उसके ग्यान मत सुना करो राम पा करेंगे, सक्त कहना आलोचना नहीं, कोई जूठ पकवाद गड़े वो आलोचना होती है, और ये कहते हैं सिद्धे तिरकुटी में जाते हैं, तिरकुटी इन्होंने बरवाले का बस्टेंट मान रहे हैं, अकपाई दिल जांगे जो पहुंच जांगे, रिक्साम चले गे त पहुंच जाएंगे, बाल कोगा खेल नहीं, तिरकुटी पर जाना, तिरकुटी पर ऐसे जाएंगे, और अंत समय में जाएंगे, जब हमारा समय होगा यहां से जाने का, उससे पहले की तदक्य खानगी जूरूत नहीं, अब जैसे हमने, सव देश जाना है, महले कहीं सब दूसरे देश मर रहे हों, और हमारा निर्धारी समय है, कि इतने समय तक आपका यहां पर विज़ा है, उसके बाद ही हम फिर सारी क्रियाएं करके, अपना नोडियो सेटिपिगेट लेकर के टिकेट बनुआ के, और फिर आवांगे उड़ा एरपोर्ट पर, अब कई कहते हैं कि हम ने तरकुटी तर ना देखी, यह सब भरमित ग्यान है, अब जैसे हम आप जी मजदूरी कर रहे हो कहीं पर, किसी देश भी देश में जाक है, दूसरे देश में, और वहां से आपका जो एर, इंटरनेशनल एरपोर्ट है, मनमाना है, पानसो किलो मेटर दूर है, एक जार किलो मेटर दूर है, अब कोई नूक है, कि तुने प्लेट ओ देखा है, एरपोर्ट, और दूसरा नूक है, मैं तो रोज देख कर आता हूँ, अब एक जार किलो मेटर रोज दके खान जाओ, उसके सा मुरक नहीं, पैसे लागें, टेम खराब हो या अपते दस दिन मज़ा तो भी मूरक है उसने देखन खातर जावाई उस दिन चालाएंगे जिस दिन सारा कुछ देखते चालाएंगे तो ऐसे जो हट योक करके कहते हैं Whereas गल दीख्या को या केट टॉ देखो गे उपर बता हमने तो सत लोग जाना है इस बिर्मांड के अंदर जो भी हमें सुन रहा है इस पेंड माने पेंड कहो इस सरीर है यूँ और बिर्मांड कहो ये एक बिर्मांड है ये इसको बिर्मांड को अंड भी कहते है क्योंकि यो इलीपिकल सेफ का है अंडे जैसे आकार का है और इस बिर्मांड का सारा इस परतेक मानों स्रीर के अंदर विद्मान है, जैसे मूल कमल में गणेश जी के लोक में जो कछ भी घटनाएं घट रही हैं, जो भी करियाएं हो रही हैं, जो भी वहां पर वो दरिश्य हैं, वो सारे आप मूल कमल में देख सकते हो, और विश्मु जी के लोक में जो हो चैनल होते हैं अब वो कारीय करम तो कहीं और हो रहा है और वहाँ से रिले किया जा रहा है तीवी चैनल पे तो उस टीवी चैनल को एंड करके हम उस सथान पर हो रहे दरस्य को आँखों देख सकते इसलिए स्रीर को पैंड भी कहा है और पेंड में और बिर्मांड में और इस अंड में अंड कहो बिर्मांड कहो एक ही है और पेंड ये उसरीर है और ये रादा स्वामी के नकली नो कहा है अंड और पेंड और बिर्मांड ये तीन है इसन आड़ती है ते पेंड कहा है ये और आड़तें ये अंड के हैं अब लगयो बिर्मांड ये उस हांग से हैं कहा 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 पर नहीं पता है ये सारा बिर्मांड है इसको अंड दूसरे सब्दों में कहते हैं अंड आकार है और पिंड ये सरीर है इसकी अंदर पूरे बिर्मांड में जो घटना हो रही है से सरार कम कमल में ब्रम लोका देख लो और इस दुर्गा के कमल में दुर्गा के लोका सब दिखाई देता है तो इसलिए ये इसके अंदर जो भी हमने दिखाई देता है और जो भी ये धुन सुनती है ये काल की है एक परमात्मा कबीर जी का सब्द है करने नो दीदार महल में प्यारा ह उसमें लाश्ट में उन्होंने बता दिया है कि कहे कबीर सत्गुर्दी तारी और खुले कपाट सब्द दनकारी अंड और पिंड के पार सो देश हमारा है अंड ये बिर्मंड को कहते हैं पिंड ये सरीर इस पेंड कहो चाहे अंड कहो कहती इसके पार सो देश हमारा है वो जो भी धुन वास्तविक धुन है इस सरीर में नहीं सुनती ये तो काल की धुन है सारी कोई हैरे परले पार का जो भेदुक है जनकार का आदनी गृबदास सहाइब जी कह रहे हैं कोई है उस पρले पार का प्रलेपार की सतलों की एंड और परिंड के पार सो देश हमारा है उसका भेद बतावे है कोई ऐसा अब जैसे करने नो दीदार महल में प्यारा है एक कबीर परमेश्वर जी का एक सब्द है और उस सब्द को इर्रादा स्वामी वालों ने ले लिया और अलदी की गांठ लेका ये पंसारी बने इसमें परमात्मा ने सब्द बता है कि मूल कमल है जिसमें चार पंखडी है जिसका कलियम जाप है करने नो दीदार महल में प्यारा है काम करोद मदलोब विसारो सील संतो समा सत धारो मद मास मिथा तजडारो हो ग्यान घुड़े असवार भरम से न्यारा है निती दो ती बस्ती पाओ आसन पदम जुगत से लाओ कुम्बग करते रिचक करवाओ पहले मूल सुधार कारज हो सारा है मूल कमल कहते हैं मूल कमल दल चतुर बखानो और किलियम जाप लाल रंग मानो मालिक थे प्रमात्मा ने इसके सारे अंग अंग गिना रखे हैं के मूल कमल में चार पंखडी हैं और उसका ये जाप है के लिए मूल आत्मा जिन को ये मंत्र प्राप्त है उनकी आत्मा तरो जागी इस ग्यान न सुनके देव गनेश तहां रोप्यो ठानों रिजिसी दी चमर दूलारो है के वहां गडियस जी ने ठाना ला रख्या है बगर जिसकी उसका करदा दिये बिना गजान नी दे किसे ने फिर है स्वाद चकर सठदल विस्तारो बिर्मा स्यावत्री रूप निहारो उल्ट नागनी का सिर्मारोता सबद ओंकारा है ओंकार नहीं ये ओम सबद है अरिये तस है जांतल संदें खावें रादा स्वामी आले दे जोत नरंजन ररंकार ओंकार अर्सोहमर सत्यनाम है सत्यनाम भी नाम सत्यनाम गानी विराय कुणशा है ना भी अस्ट कमल दल साजा सेथ सिंग आसन विस्ण विराजा हरियम जाप तासमुक गाजा है जहां लक्समी और विश्णु आधारा है दोआदस दल कमल हर्दय के माही जंग गौर सी विध्धान लगा ही सोहम सब दल दुनचाई गन करें जैकारा है अपने अत्मों ये हैं वो पांच नाम जो दास आपको साथ नाम देता है इनके बीच बीच के जो मंतर हैं पर्थम मंतर ये पांच नाम हैं जिनके उपर ये रादा स्वाम जाले गाटा जोड़ रहे हैं कि गुरू गरत साथ में इन पांच सब्दों के बारे में लिख्या है नहीं उसमें सबश लिखा है कि इस सरीर के अंदर जहां जहां भी जो पर्धान देवता है उनके ही मंतर हैं वो पांच नाम और इस से अलग है वो सचा नाम सत नाम जो दो अक्षर का है और तीसरा आदी नाम है वो तीसरा नाम जो है सार नाम है वो सत है ओम तत सत तो इसमें वो सब निरने हो रहा है सोड़स दल कमल कंट के माही अरताही बसे अविद्या बाई हरी हर बर्माचमर डुराई तहां सिरियम ना मुचारा है अब कती सपठ कर रखे परमात्माने ये है वो मंतर ता पर कंट कमल है बाई बंग बहर दो रूप लखाई नीज मन करता जाठो कराई सो नैनन पिछवारा है यहां पर कमलन भेद किया निर्वारा ये सब रचना बिंड मजारा आख कान मुखबंद कराओ अनहद जिंगा सब्द सुनाओ दोन्नों तिल इकतार मिलाओ तब देखो गुल जारा है चंद सूर एक घर लाओ और सुसमन से तीध्यान लगाओ तिर्वेनी के सिंद समाओ बहुर उतर चल पा रहा है अब यहां बताया है कि चंद सूर घर एक के लाओ एक घर लाओ जैसे आप जी सिंद करोगे न सत नामका स्वास से सिंद होता है कुछ देर जब सिंद चलेगा बहुत देर के बाद तो क्या होता है यह दोन्नों सूर खुल जाते है लेफ्ट एंड राइट यह कभी कभी होता है तो फिर वो और लास्ट में जब हम चलेंगे यह छोड़कर उसमें यह सती थी एटोमेटिकली हो जाएगी करन की जुरूत को ना क्योंकि जो बक्ती हम कर रहे हैं यह अपने आप फिर सारा काम करेगी जैसे पुन्यात्माओं हम एक तोरी का बीज बो देते हैं वो किस सकलका होता है इतना को होता है सुका सुका सा और फिर उसका प्रोपल तरीके से उसका प्रोसेस अपनाते हैं तो वो फिर दीरे क्या होता है पोधा बन जाता है बेल बन जाती है फिर बड़ी हो जाती है फिर लदपद हो जाती है तो ऐसे ये मंतर आपने एक सुकहा दिख़एगा ये मंतर जो ये फिर ये किरिया कर रहे हैं आपके यहां और फिर जब इसका फल आवगा उससे में आप सत लोग चलोगे तो इनके उपर फल लगे होंगे वो फल वो उसादना आपको फिर यहां से अपने आपको सतनाम मिलेगा सतनाम का जो दो अक्षर का मंत्र है वहां अकाउंट जिना पड़ेगा जैसे गीता जिए नमर ठारा के स्लोक नमर 66 में कहा है ये ब्रहम कहता है कि सर्व धर्मान परितज माम एकम सर्णम वरज मेरे सतर की सभी पूजाए मुझे दे दे मुझे मच छोड़ दे तब उस सर्व सक्ति मान की सर्णम तूजा एकम एक मने जिसके दुबराबर दूसरा ना हो तो इस सतनाम के अंदर एक ओम मंत्र है और एक तत्संकेतिक है गुप्त है ओम मंत्र की कमाई ब्रहम की है तो सेंसरार कमल में तिर्वेणी पर अकाउंट होगा वो जाएगा उसके पास सेंसरार कमल में और इसकी वहां छोड़े देंगे और फिर दूसरा मंत्र जो है वो आगे चलेगा कई भक्त परमित हो जाते हैं कि जो पर्थम मंत्र दिये जाते हैं और उन ही मंत्रों में से आगे सतिनाम बन जाते हैं तो अपने अत्मा वर्मा नी पढ़ना अब इसमें क्या होता कि जैसे कुछ जड़ी होती है जो पांच छे इक अठी मिला कर दौई बनाई जाती है उसका गुण धरम कुछ अन्य होता है और उन में से जब कोई दो अलग स मिला दी जाती है तीन मिला दी जाते हैं उनका गुण धरम का कारिये कुछ और होता है वो अन्य लाब देती है तो इस परकार समझना चाहिए आप बर्मित ना होना क्योंकि काल का काम है आपको बर्मित करना और मुर्ख बनाना अब चार युगता अपन पता हो गया तीन कल्युक जालिया की तिना पच्पन सो वरस लगए अब हमने आप जी को यह ग्यान इसलिए देना आवसिक हो गया आपको यहां बुलाना सीड़ी बना के देना पूस्त चापना कि आप इस काल के दूतों को नकारा कर दो रिजेक्ट कर दो इनके परते एक परसन का पूतर दो दिल खोल के इनकी बातों मना आओ तब आप सफल होगे अब इसमें सारा कुछ बता कर के क्या बता है गंटा संक सुनो दुन दोई और सेंसरार कमल दल जगमग होई सेंसरार कमल में जगमग जगमग हो रही है एक हजार जोतिया ऐसे चस्वज रही है और वहाँ पर संक और गंटे की आवाज आ रही है ये महा सुरग बिर्म लोग है फिर क्या बताते हैं तामद करता नर्खो सोई बंक नाल धस पारा है डाकनी साकनी बहु किलका रहे हैं और सत नाम सुन बागे सारे ऐहे डाकनी साकनी बहु किलका रहे हैं और सत नाम सुन बागे सारे जब सत गुरु नाम उचा रहा है अब कहते हैं कि जब आप चरकुटी पर पहुँचोगे तो वहां काल अपने सारे अत्खंडे अपनाओगा आपको चारों तरफ से घेरने की चेश्टा भी करेंगे आप जी को ये भी लोभन दिया जाएगा कि आपके तो पास बहुत बड़ी कमाई है आजो हम अपने लोक में रखेंगे भी सुनों के लोक में भी सुनों वाले वहां गण खड़े होंगे देवतार और फिर नहीं मान जानेंगे तो कहते हैं डाकनी साकनी बहुक लका रहे हैं आगे रोकेंगे नुँआ शे शे तो कहते हैं फिर सत नाम सुन बागें सारे जो दो अक्र का सत नाम है स्वास उस्वास से सिमन करना आपने ये प्रेक्टिस करनी है यहां पर जभी भी कोई आपती आपके ऊपर यह नहीं करेगा जब सत्गुरु नाम हुचा रहा है अब ये सारी सत्थिती बता रहे हैं कि गगन मंडल बिच उर्द मुख कुया गुर्मुक सादू भरबर पिया नुग्रे पैसे मरे बन किया जाके ही ये अंधियारा है जिनके अग्यान रूप अंधकार है सत्वगती मिली नह नहीं तो उनको कहते हैं ये उर्द मुख कुया उपर को जड़ है नीचे को साखा वाला इसी परकार उल्टा कुआ समझो ये तो उस जल को प्राप्त नहीं कर सके अमर सादना अमर लोकी नहीं कर सके जिससे ये निगुरे निगुरे जिन्होंने सादना गुरु कोई बना न रखा अर्दनकली गुरू बना रहे वह विनूगूरे क्योंकि वह गुरू है लिए नहीं टो नकली पाषप्पर बनाने वाले तो वह पाषप्पर बनाने वाले हैं इंए ओर्दू ने दोखा दे। ते तिर्कुटी महल में विद्या सारा, गन हर गर्जे बजे नगारा, लाल वर्न सूरज उजियारा, चतुर कमल मंज सब्द उंकारा है, साद सोई जो जिन ये गड़ लिना, नो दर्वाजे पर गठ जीना, दसमा खोल जाए, जिन जिन जहां कुलुफ रहा मारा है, अब यहां, क्या बता है, कि आगे सेत सुन है बाई, और मान सरूर पैठ अन्हाई, हनसन मिल हनसा हो जाई, मिले जो अमी आहारा है, किंगरी सारंग बजे सितारा, अक्सर व्रहम सुन दर बारा, अब देखो, अब यहां आगे चलके एक और बता है, सतुर कमल दल, मद सबदों का रहा है, जब हम गर में दवार के निकट जाएंगे, तो वहां इस काल ने एक और जाल पैला रख़्या है, जहां इसने तपत सिला बना रखी, तो वहां धोखा देने के लिए इसने ऐसा सतल बना रखिया जैसे यह जीव भरमित हो जाए, है अर्नो सोच यह तो मूल कमल आ गया वह हो मत गलत आ गया और वहां से फिर उल्टा हो लेए लेकिन आपके साथ परमात्मा रहेगा इस दास के रूप में आपको फरमीति नहीं होने जगा लेकिन परमात्मा बता रही है कि ऐसा ऐसा यह ठगी करता है फिर उन पुन्यात्माओ को जो वापस हो लेते हैं तो उन को फिर ये वहां अलग से रखता है किसी को सीव को मैं फिर विश्फ्चू लोक मैं अजो ऐसे ऐसे यह आगे विष्टार से बताइएगे गया इतना समय नहीं हम दूसरे दिस कुद्धेसे- इसे सत्षंग्व को चला रहे हैं उस पर आते है फिर क्या होता है कि ये अक्सर भ्रह HU, अब हम जो ग्यर्मा दवार पार कर के जब हम ग्यर्मा दवार पार करेंगे तो इसघ्सर भ्रहम का लोका जागा या क्सरपुरिका साथ संक ब्रुМहंड का अक्सेतर है अब कहते हैं दसमा खोल जाए जिन अजली दीन नहां जहां कुलुफर हमारा है इस दसमे दुआर पर भी काल ने जो हना आप बर्म रंदर बोलते हैं इसके उपर भी इसने बजर के कवाड जल रहें ताला ला रहें और इस सचे नाम से दो अखर के नाम से खुल जाता है जो गुरु मर्यादा में रहे कर जाप करता है कहते हैं दसमा खोलने के बाद फिर क्या बता है कि आगे सेत सुन है बाई मान सरूर पैठ अन्याई अन्हाई और हनसन मिल हनसा हो जाई मिले जो अमी आहरा है अब वहां जाकर के जब हम अक्सर ब्रहम के लोग जाँगे अक्सर प्रूस के में तो वहां बहुत अच्छी आत्मा होंगी और हमारा आपस में उड़ ये मन करेगा साइद कि हम इनके साथ को मित्तरता बना ले प्रमात्रम करते हैं नहीं ये जो भाव है आपका ये भी समाप्त होना चाहिए नहीं तो उड़ा आसा ता बहसा होई फिर कहते किंगरी सारंग बजन सितारा किंगरी सारंग बजन सितारा अक्सर ब्रहम सुंदर वारा अब ये उल्टी गिंटी होगी ना फिर उसी तरह सुरू अब अक्सर ब्रहम के लोक में भी फिर ऐसा ही है फिर कहते हैं अचिंत रहाई बाएं दस दल सहज समाई योकमलन निडवारा है और पांचों ब्रहम पांचों अंडबिनो और पांच ब्रहम नी अक्सर जीनो इस काल भगवान ने बहुत बैंकर एक सद्यंतर रचा हुआ है जाल बना रहा है ब्रहम लोक के अंदर भी ये सारी रचना डुपलिकेट बना रखी ब्रहम लोक में ये सभी नकली सत लोक अलख लोक अगम लोक अनामी लोक और अक्सर ब्रहम का लोक ये सारे बना रखे तो यहां आगे निसकर्स निकालते हैं प्रमात्मा च्यार मुकाम गुपता किन्नो जामद बंदी वान दरबारा है दो परवत के मद निहारो बहुर गुपाता संथ पुकारो हनसा करते केल अपारो तहा गुरुवन दरबारा है सैंस अठासी दीप रचाए हीरे पन्ने मैल जड़ाए मुरली बजद अखंड सदाए तहां सोहम जनकारा है अब ये दो सब्द है ये परवर्म का जाप है और वहाँ इसकी गुंजार होती है इसी के सारे हम इसके साथ संग बर्भांडों की इसकमाई से पार करेंगे साथ संग बर्भांडों उठ सुगंद जहां दिकाई जाको वार न पारा है सोड़स भानू हंस को रूपा बीना सत धुन बजे अनूपा अनसा करत चवर सिर्भूपा सत पुरुष दरवारा अब देखो ये रादा स्वामी वाले परमात्मा को निराकार बताते हैं सत पुरुष को सत लोक में और कहते हैं वहां मुक्त हुई आत्मा सत लोक में जाकर मुक्त हुई आत्मा वहां परमात्मा निराकार है सत लोक में ऐसे उसमें लीन हो जाती जैसे बूंद समंदर में मताद कौन डूब कमरेगा समंदर में यदि वहाँ भगवान नहीं है और हमने उसका वहाँ डू बना है तो कौन किसकी का इंट्रेस्ट रहेगा किसी का मुरख बना रख्या है सबस्ट किया प्रमात्माने कि वहां पर अब परवर्म के लोग में परवर्म अक्सर पुर्स के लोग में तब बारा सुरियों जैसी रोसनी जैसा सरीर आपका हमारा होगा और जब हम इस परवर्म के लोग को जी अक्सर पुर्स के लोग को पार कर जाएंगे और फिर सत लोग म प्रवेश करेंगे वहां हमारा सोले सुरिय जितना प्रकास युक्त शरीर होगा तेज पूंज का ये नाड़ी वाड़ा शरीर तो यहीं रह जाएगा ये पांस तोपर सोड़ेस बानू हंसको रूपा बीना सत धुन बज़े अनुपा अंसा करत चमर सिर भूपा सत पुरस तरवारा है भूप माने अपने स्वामी राजा के उपर जा करके वो पुनात्मा जो मुक्त होकर चिली जाती है सत लोक मान सत पुरस पर चमर करती है जैवर डूब का मरगी होती तो ये चमर किस पर करते भीरे ये सफ़श लिख रखिया परमात्मा ने और ये सी वानी को लेकर के ये राजा स्वामी पंस तला रहे है और इसका अनुआद गल्द कर रहे है बोली आत्माओं को भरमित कर रहे है अब वहां कहते है हनसा करत चमर सिर भूपा जैसे आपने रगवेद मंदल नमबर नौ सुक्त नमबर ब्यासी के मंदल एक में कल पढ़ा आज सुबह भी देखा कि वो पूल परमात्मा पाप ना सक है और राजा के समान दर्सनिय है राजा के समान यानि यहां वही बताया है कि हनस करत चवर सिर भूपा उस भूप यानि उस राजा के तुल सबके स्वामी परमेश्वर के सिर पर चवर करते हूँ जाका खुश होका अपने बगवान पर और यह सत्पुरुष दर्वारा है यह हो सत्पुरुष का दर्वार कोटी भानो उदे जो होई एते ही पुन चंदर खेलोई करोड सुरियर करोड चंदर मा मिला दे ऐसा पुरुष रोम सम एक न हुई ऐसा पुरुष दिदारा है उस सत्पुरुष के एक रोम कूप की भी सोभा इन से भी अदिक है करोड सुरियर करोड चंदर मा से भी और ऐसा दर्सन है उस परमातमा सत्पुरुस का साकार है यह आगे अलक लोक है भाई फिर अगम लोक है फिर अलग अलग बताए फिर लास्ट में निर्ने दिया है कहते हैं काया भेद किया निर्वारा यह सब रचना पेंड मजहरा अब जो भी कहते हैं प्रमात्मा ये हैं तो सतलोक में भी लेकिन तुम्हें जो बता जा रहा है वो इस पिंड के अंदर काल ने अपनी माया दुर्गा से ये जूठे नकली यही विश्था इसमर रचना करवा रहा है और तुम इसी में उल्जे हुए हो काया भेद किया निर्वारा ये सब रचना पिंड मजारा पिंड मानी शरीर हुए है और माया अवगत जाल पसारा सो कारीगर भार्या है आदी माया की निचतुराई यह दुर्गा इस काल की पतनी है और इस को परमात्मा ने सबद सक्ती दे रखी है और निरंजन के आदे से काल के आदे से यह सब इसकी विस्था कर रही है कहते हैं आदी माया दुर्गा की नहीं चतुराई और जुठी बाजी पिंड दिखाई इस स्रीर में बना जी इस बिर्मांड में आवगत रचना रची अंड माही आवगत की रचना सत लोक वाली रचना कहते हैं इस नहीं इस अंड में अंड कहो चे बिर्मांड कहो इस में रच दी जुठी आदी माया के नहीं चतुराई जुठी वाजी पिंड दिखाई यह पिंड शरीर में जो दिखाई कमला में और जो दुंदान सुनें कहते हैं जुठी वहाई उस सत लोकी और यह इस ने रचना बना दी इस पिंड में बिर्मांड में जहां जहां भी यह सबद हो रहे हैं उनकी आवाजें यहां सुनती हैं चैनलों में , अर ये सुना है इस बिर्मांड की , इस अंड को बिर्मांड को हो, ये एक है और पंड ये सरीर है , अब यहां जो घटνा हो रही है सारी जो भी कहीं बाज बघ रहे हैं , धुन हो रही है , वह सारी सरीर ten सुनाई देती है तो ये सारी काल की धुन है इसमें जो भी हम देखते हैं सुनते हूं सब काल की है इन ता हमने करना के ये जाल है काल का क्या बताते हैं अवगत रचना रसी अंडवाही ता का परतीब मडारा है अवगत उस परमेश्वर वाली सतलोक वाली रचना इस दुर्गा ने उसका परतीबम डाल दिया उसका जो है एक फोटो खेच दिया उसका नकल कर दी वसे लेकिन वो औरिजिनल्टी उसकी नहीं है सबद भी हंग मचाल हमारी कहे कबीर सत्गूर देई तारी खुले कपाट सबद जनकारी पिंड अंड के पार सो देश हमारा है पिंड ये सरीर अंड ये एक बर्मांड है कहते हैं इस अंड और पिंड के पार सो देश हमारा है अब जो भी इसके अंदर हमें सुनाई देता है इसका पिंड में सरीर में ये सब काल की ही धुन सुन रही है अरीस में ये डेड़ से साल होगे कान फुडवाते हैं ने रादा स्वाम याड़ा ने बिचारे बोले सर दालू अब सर दालू ने ये गए थे पसंत मान कह जैसे कोई रोगी है और किसे ने बहुत बड़ा बोर्ड लगा रखा है डॉक्टर का अर दुनिया की लाइन लाग र और ओस दी लेती हैं हर खा रहे हैं और अराम किसे ने जाना कोई बूत बढ़ बन गया कोई पित्तर बन गया और इन्होंने सारी उमर खोदी कई तेनी होगा हमारे गुल्ड डे कंडम होगे हमारे कान खटम होगे हमनों दाप दाप कैस उन्या कर थी हैं और तालू का जीब अमर छकलो इसका की अमर थी तो जो अमर ते इसके पार है नकली क्रियाएं बना रखी हैं काल ने लास्ट मपरमा तुमाने सब रेजक्ट कर दिया है कहते हैं कि पेंड और अंड के पार सो देश हमारा है हमारा जो सत लोगते इस पेंड और अंड से आगे है इसके भी से मगर पर लेपार का जो भेद कहें जनकार का जो वाष्टविक झनकार यानि धुन का भेद बताव है कोई है ऐसा नहीं है लेकिन गिन महापुर्शो को परमातमा मिले उनको छोड़कर और कोई भी नहीं है और उन में से आपको दास बताते हैं पांच छे मापर उसे जैसे आदर्निय दर्मदास साहिब जी आदर्निय नानक साहिब जी आदर्निय मलुक दास साहिब जी आदर्निय गृबदास साहिब जी आदर्निय दादू साहिब जी आदर्निय गीसा दास साहिब जी खे किया है प्रमात्माँ का साख्षा कार किये हुए पुन्यात्माा हो मैं से एक आधनीरी घृब्दास साइब है वो क्या बता रहे है वारए सुख को दे वारए ब्यास रहे पौरा सरपर का से वार माने mãy अठरी तरफ अर्थ, वारही सुखदे, वारही ब्या से, वारही धुरु पारा सर परकास, यह धुरु पर लाजवी यही रह गे पार नहीं हुए, वारही दुर्वा सादर वेस वारही नारद सारद सेस वारही भरतरी गोपी चंद वारही संक सनंदन बंग वारही बिर्मा वारही इंद वारही सैंस कला गोविंद वारही सिव संकर जो संब वारही धर्म राय आरंब कहते हैं ये सिर्व संकर दूशन तुम संभू का तो ये भी वा रही है पार नहीं कहते हैं चारों वेदों में भी उस परमधाम का उस सतलोक का इनको भी ग्यान नहीं है यानि महिमा तो है उसकी लेकिन वाँ पहुंचने का विधी पाने की विधी नम नहीं है अलल पंक अगहा हद भेव जैसे कुंज सूरत से वार पार थेहा नह था ग्रीब दास निर्गून निगाः अपने अत्मो दो गंटे होगे हैं सत्संक को दो से उपर होगे हैं और जो दास सत्संक आपको जिसके लिए भूमिका बना रहा था अभी तवा भूमिका बनी है अब ये सत्संक सुनाना था आपको के कुन तीनों की भगती में ये भूल रहा संसार है श्री बिर्मा, श्री विस्नो, श्री शिवजी की बगती करने वाले ये भटक रहे हैं श्री मद भगवत गीता अजधाय नंबर साथ के सलोक नंबर बारा से लेकर पंदरा में ये सफ़श्ट किया है कि इन तीनों गुणों रजगुन बिर्मा, सत्कुन विस्नो, तमगुन शिवजी की जो साधना करते हैं गीता ग्यान दाता बिर्हम कहता है उनकी साधना विर्थ है इन तीनों गुणों के द्वारा, तर्गुन मुई माया के द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है राक्स सुबाव को धर्न किये वे मुनुशो मनीच, दुशित करम करने वाले मूरक ये मेरी भगती भी नहीं करते हैं अब इन सद्गरंतों से आपको परमान मिलता है कि इन तीनों गुणों, रजगुणों, विर्मा, सद्गुन, विष्णों, तमगुण, शिवजी की साधना करने से मौक्स नहीं होता फिर गीता ग्यान दाता ये ब्रह्म है, श्रीकर्शनम अप्रवेस करके ये काल है, ये बोल रहा है कि मेरी भगती भी चार परकार के करते हैं अर्थार्थी आर्थ जग्यासुर गयनी, आर्थों होते हैं जो संक्र निवारण के लिए वेदों के ही मंतरों के आधार्थ के द्वारा अनुष्ठान क्या करते हैं और अर्थार्थी वो हैं जो धनलाव के लिए वेदों के ही मंतरों का सयोग लेते हैं और किसी परकार की कोई किसी आरती का सहोग नहीं लेते जैसे जैगनेश जैगनेश देवा इस तरह की नहीं लेते हो और तीसरे जग्यासू जग्यासू वो होते हैं जो परमात्मा पाणे की तरफ में घर से निकले आगे नकली गुरू मिल गे और उनसे खत्ड़ा ग्यानी कठा किया वक्ता बनेगे वो भी रिजेक्ट तिन्नों रिजेक्ट कर दिये गीता ग्यान दाताने फिर कहा के चौती है ग्यानी अब ग्यानी वो आत्मा होती है जिनको ये पता लग गया कि वे मनुस जीवन बार बार नहीं मिलता और मनुस जीवन पाक है ज़स सथ साधना नहीं की जनमरन का रोग नहीं कटा तो यूजलेस है ये जीवन भी उनको इतना भी ग्यान हो जाता है कि इन तीनों गुणों बिरान उपासना नहीं करने चीए बिरमा भी शुनों महिस्त की पूजा से भी मोक्स नहीं है तो उन्होंने वेदों को पढ़ा वेदों से स्वेम निसकर्स निकाल लिया ओम नाम फाइनल मंतर और बिरम इनका फाइनल अगौड हो गया आप पर निसकर्स निकाल के क्योंकि इनको तत्व दरसी संत नहीं मिला लिखा गीता जिद्ध है नमबर चार के स्लोक नमबर चौतीस में इसकी कहा है क्योंकि गीता गयान दाता प्रम है और गीता गयान दाता कहता हmag ना गीता मबरनित वो गयान मत बता भी नहीं सकता नहीं उन्न से पोछो और तत्वा दर्सी संत की भूमी का करने के लिए प्रमात्मा चारों युगम आते हैं और वो स्वें बताते हैं चारों युगमे संत पुकारे और कुक कहा हम हेलरे हीरे मानक मोती बरसे ये जग चुगता डेलरे जैसे प्रमेश्वर की महिमा में लिखा है रगवेद में कि वो अच्छी आत्मा को मिलता है अकर के अच्छी आत्मा को मिलते हैं सत लोग से चल कर आते हैं सहरीर आते हैं और फिर उन दड़ भकतों को ग्यान देते हैं और स्वेम परमातमा भी उंचे सवर से अपनी महिमा गाते हैं और यही परमेश वर स्वेम बता रहे हैं कि चारों युग मेरे संत पुकारे और कूक कहा हम हेलरे कूक उंची अवाद लगा के हेला देदे के रुक के मार मार के हमने बताया कि जो सादना तुम कर रहे हो यह गल्द है जिन भगवान की तुम पूजा करते हैं यह मोकस दायक नहीं हैं यह तुमारे पाप का नास नहीं कर सकते और हम जो सत्सादना रूपी हीरे मोती तुमें दे रहे हैं यह तुम से विकार नहीं कर रहे हो सत्सादना और ये आनु पास ना रूपी ये डड़े इकठे कर रहे हैं जो तुम्हें कुछ भी लाब नहीं देगा चारों युगमे संत पुकारे कूके कहा हम हेलरे हीरे माने के मुती बरसे ये जग चुगता डेलरे अब ये तत्व दरसी संतिन को मिले नहीं जिस कारण से इन्हों ने बर्म को सुप्रिम पावर मान लिया रोम नाम को फाइनल मान लिया जब कि गीता जिद्धाय नंबर सतरा के सलोक नंबर तेईस में सप्ष्ट किया है कि सची दानंद घंबर्म के पाने का ओम तत्थ सती ती निर्दे से बर्मना तर्विद समरता है वो सची दानंद घंबर्म के पाने का ये तीन मंतर का जाप है ओम बर्म का तत्थ ये अकसर बर्म का और सत्थ है ये परम अकसर बर्म का तत्थ और सत्थ ये सांकेतिक है आपने आत्मों इनकी इतने भी बुद्धी काम नहीं करी के वेद कह रहे हैं कि वास्तवी ज्ञान पर पूर्ण प्रमात्मा का तो कोई संत देगा रिशी देंगे, उजो वेदों मर्णित नहीं है, और ये वेदों भगाता जोड़े, बेद पड़ें पर बेद न जान ये बा पत्ते खुवावें ये भूलगे सिर्जनहारा, अब ये बेद पड़ें और फेर पुराणाम टक्रमारें, जिन बेद पड़ें पुराणा जुरुत्य कोनी, और फेर पुराणाम पड़ें कहें कहें, मत्थरप की मूर्ति बना लो, उसका भोग लगाओ, पत्ते चड़ाओ उसकी जल जड़ाओ, अब इधोंने दो साधनाएं की ज्यन्नी आत्माओं ने, अपने आत्माओं आज दिन में भी सत्संग आपको सुना था, कि इन तिन्नों गुणों की भक्ती करने वालों को राक्ष सवबाव को धार्ण की, मनुस्यों मनीज, दूसीत करम करने वाले क्य इन गुणों की भक्ती करने वालों को, क्योंकि एक समय, जैसे बगवान सिव की पूजा की थी, तमोगन सिव की किसने बस्मागिरीन है, और बस्मागिरीन ने तपस्या करके बगवान सिव से बस्म कड़ा पराप्त कर लिया, और उसके मन में क्या दुष्टता थी, कि पर्वाति को मारूंगा। पारवति को अपनी पत्मी बनाउंगा। उभवान सिव जी और उसी समय कहा के होले संकरो शियरत न अमारूँगा, पारवति को पत्मी बनाउजा। बगवान श्रिव जी बाग लिए। फिर प्रमात्मा ने आकर के वार्वती रूप बना के बस्मा गिरी को मारया फिर बस्मा सुर कहलाया उराकसस ऐसा जुलम कर दिया जिसको इस रूप में पूज रहा रुसी की पत्नी पर बुरी भावना उसकी बुरी नजर है दुष्ट के इस से नीच और कौन करम होगा इनका रावन ने तमोगन शिव की पूजा की थी आपके समक से और राकसस कहलाया और एरनेक से पून रजगुन बिर्भा की पूजा की थी अपने पूतर का प्रलाद का सत्रू बनेगा राकसस कहलाया आप विश्णु जी के उपासकों की आपको बताते हैं कि बार कौम का मेड़ा बना था हर दवार में हर्की पेड़ीपै वहाँ पर इये गिरी पूरी सन्यासी नागा और विष्णु विष्णु जी के सतोगुन के उपासक ये सब वहाई कठे होगे सिनान के उपर जगडा हो गया नागा पहले नाने लगे उस पर हरकी पैडियां पर जो कती नंगी रहते हैं वो से तमोगुन शिव के उपासक और वैशनु विशनु जी के वपास सतोगनु विशनु के अब वैशनु कहने लगे हम पहले नाओंगे हम स्रेष्ट हैं वह कहने लगे नागा हम स्रेष्ट हैं हम पहले नाएंगे लठवाज गया तलवारों से काट डाले तीर मारे तलवार मारे बढ़के बर लिये दूसरे के बाड़ पकट लिये नों पस्वों की तरह लड़े है तो इसलिए कहा गीता जित है नुबर साथ के स्लोक नुबर बारा से पदरा तक कि तर्गुण मुई माया के दौरा जिनका ग्यान हरा जा चुका है तर्गुण मुई माया है यानि इन ही तक दुस्य मी तैनी की साधनामों जे हुए हैं वो राक्ससों बाव को धार्न के वे मुनुष्यों मनीच दुसीत करम करने वाले मूरक ऐसे जुलम राक्ससों से भी बुरे करम का काट डाला एक दूसरे को तो पत्तीस हजार ये तर्गुण उपासक कट कमर गे वहां पर इसलिए गीता जीम कहा कि तीनों गुणों के उपासक तीन गुण में माया के दुवारा जिनका ग्यान हरा जा चुका है राक्ससों भाव को धारन कीवे मुलशों में नीचे दुशित करने वाले मूर रखे मेरी साद ना भी ना करते हैं बर्म साद ना भी नहीं करते हैं और बर्म सादकों के बारें बताया कि ये ग्यान्नी है इन चैरों में ग्यानी मुझे पच्छे लगते हैं क्योंकि इन्होंने मुझे स्लेक्ट कर लिया इन्होंने नीचे की बिर्मा विश्णों महिसान उपासना को कती रिजेक्ट कर दिया लेकिन साथ में देकेठार में सलोक में कहा है कि ये गैनी आत्मा है तो उद्धार उद्धार वाने अच्छी आत्मा है नेक आत्मा है प्रमात्मा पाणे के लिए समर्पित हैं लेकिन ये मेरे वाली अनूतम अती घटिया एस रिष्ट गती मही सचीत हैं आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्वदर्शी संतरामपाल जी महाराजी के मंगल प्रवचन अधिक जानकारी के लिए विजिट कीजिए हमारे वेबसाइट www.jakatguru.org संतरामपाल जी महाराजी के शुब आशिवात से पूरे विश्व भर में 500 से भी जादा नाम दिख्षा केंद्र हैं जिन पर संतरामपाल जी महाराजी द्वारा ओनलाइन निशुल नाम दिख्षा दी जा रही है अपने नस्दी की नाम दिख्षा केंदर का पता करने के लिए संपर्क करें 8222-880541